Hello Dosto, Swagat Karti hun main aap logo Ka meri channel पर। तो आज मैं आप लोगों को पुराने bangles और जो jute ki rassiyan hoti हैं और पेरिस के यूज़ से, प्लास्टर ऑफ पेरिस के यूज़ से एक आर्टिफिशियल birdhouse बनाना सिखाऊंगी। और ये डेकोरेशन के काम में आता है birdhouse, और डेकोरेशन करने में बहुत अच्छा लगता है। आप इसे balcony में कहीं भी लगा सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ चूड़ियाँ ली हैं, ये मैंने लाह वाली ली है, आप कोई भी ले सकते हैं, मेटल कांच कोई भी। और चूड़ियों के नाप के ही मैंने दो इस तरह से जो होते हैं कार्डबोर्ड के पीस के दो गोले सर्कल काटे हैं और उसका यूज़ मुझे इसमें करना है। तो सबसे पहले मैं इन चूड़ियों को देखिए, मैंने कोशिश किया पहले फेविकॉल से चिपकाने का, तो फेविकॉल से ये नहीं चिपका, तो मैंने ग्लू गन से सहायता से इस चूड़ियों को एक के ऊपर एक रख के इस तरह से चिपका लिया। तो अब मैं इसमें जो jute ki rassiyan उसे लपेटूंगी। तो स्टार्टिंग में थोड़ा चिपकाने की ज़रूरत पड़ेगी, उसके बाद फिर लास्ट में बीच में इसे बस घुमा घुमा कर इसे अच्छे से सटा सटा कर इसे रस्सियों को लगा देना है। तो इस तरह से देखिए, ये मैं सब में पूरे में रस्सी को इस तरह से अंदर से पास करते हुए अच्छे से इसमें लगा दूंगी। और गैपिंग का ध्यान रखेंगे, गैपिंग ना हो, नहीं तो चूड़ियाँ दिखेगी तो फिर पूरा अच्छा नेस्ट का जो लुक है वो नहीं आएगा। तो इस तरह से मैं इसमें पूरे अच्छे से रस्सी को लगा दी। और अब लास्ट के हिस्से में जो रस्सी बचा उसे काट कर अंदर के साइड में इसे चिपका दूंगी। और उसके बाद जो मैंने सर्कल काटा है उसे भी इसमें लगाना है एक साइड से। तो इसी तरह से मैं दोनों को ही बना लूँगी। तो देखिए ये बन गया है। और अब इसमें सर्कल का हिस्सा जो है उसमें थोड़ा सा ग्लू लगाकर इसके पीछे चिपका देंगे। एक साइड खुला ही रहेगा और दूसरे में भी ठीक इसी तरह से करना है। तो इस तरह से दोनों में हम लोग कर लेंगे। तो ये देखिए ये हो गया। और अब इसी तरह से दूसरे में भी कर लेना है। तो इसी तरह से ठीक दूसरे में भी कर लेना है। तो ये मेरे पास एक जो रस्सी है पड़ी हुई थी, तो इसका यूज़ मैंने दूसरे DIY में किया था और वो रस्सी बची हुई थी। ये तो थोड़ा कलरफुल रस्सी है, इसमें मैंने कलर किया था, तो इसका भी लुक बहुत अच्छा आ रहा है। जब मैं कलर कर दी इसमें और कलर किया हुआ यूज़ कर रही हूँ तो उसको भी इस तरह से ही बना लिया जैसे मैंने पहले वाला बनाया। और फिर इसमें भी वो जो सर्कल का जो कटा हुआ है ये कार्डबोर्ड का, वो इसमें मैं चिपका दूंगी। तो देखिए इस तरह से जैसे मैंने पहले चिपकाया था उसमें सर्कल, उसी तरह से इसमें भी मैंने चिपका दिया। और अब देखिए दो बन के तैयार है। और अब इसमें जो है इसे किस तरह से लटकाना है वो बनाऊंगी। तो उससे पहले मैं बर्ड बनाऊंगी। तो बर्ड बनाने के लिए मैंने यहाँ प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी लिया है और थोड़ा सा फेविकॉल अपने हिसाब से दो से तीन चम्मच डाल लें। तो मैं देखिए आधा को ही इसमें पहले कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैं पूरा में फेविकॉल मिक्स कर दूंगी और पानी तो फिर तुरंत ही सूख जाता है पेरिस।
और वो मैंने मिक्सर बनाकर रख लिया है। और अब यहाँ देखिए मैं छोटा सा बर्ड शेप का एक बना रही हूँ। आप पेपर, फॉइल पेपर कुछ भी ले सकते हैं। एक मैंने बर्ड शेप का बना लिया है इस तरह से। और अब इसके ऊपर पीओपी का जो पेस्ट बनाया है उसे मैं इस पर लगा के बर्ड का शेप दूंगी। तो यहाँ पे मैंने उसके हेड बनाने के लिए एक छोटा सा फॉइल पेपर लेकर उस पर चिपकाया। तो उसके बाद ये जो देखिए यहाँ पर जो पेरिस है उसमें मैं पानी मिलाकर और फेविकॉल मिलाकर अच्छे से एक पेस्ट बना ले रही हूँ। बहुत ज़्यादा पतला पेस्ट नहीं बनाना है, क्ले की तरह बनाना है। और वो जो मैंने बर्ड बनाया था फॉयल का शेप देने के लिए, फॉयल पेपर का, उस पर मैं इसे अच्छे से लगाकर शेप बनाते हुए, बर्ड का शेप बनाते हुए अच्छे से पीओपी को चिपकाऊंगी। तो इस तरह से पूरे दोनों बर्ड में कर लेंगे, क्योंकि दो मैंने birdhouse बनाया है तो दो बर्ड मैं बना रही हूँ। तो इस तरह से ये देखिए, इस तरह से इसका बीक और पीछे का साइड का जो पंख होता है उससे भी मैंने अच्छे से पीओपी से शेप दे दिया है। और इस तरह से अच्छे से पानी लगाकर थोड़ा हाथ में इसे अच्छे से शेप दे दें। तो ये देखिए ये एक बर्ड बन गया है। और अब इसे मैं सूखने को दे दूँगी। और साथ में मेरा बेटा भी पीओपी देखकर वो भी कुछ बनाना चाहा तो मैंने उसे भी बनाने दिया, क्योंकि उससे भी अच्छा लग रहा है ये काम करना और बच्चे को ऐसे काम करने देना चाहिए ताकि वो भी खुश रहते हैं ऐसे काम करके। तो इस तरह से मैंने दोनों बर्ड बना लिया और तीन से चार घंटे सूखने के बाद इस पर मैं सबसे पहले थोड़ा सा स्ट्रेस पेपर से मैंने इसे स्मूथ किया। और उसके बाद ये देखिए फर्स्ट कोड मैं दे रही हूँ येलो कलर का और दूसरे बर्ड में भी मैं येलो कलर कर दूँगी। और अगर आपको ज़रूरत पड़े तो दो कोड येलो कलर का कर दें। और ये देखिए तो एक बर्ड में मैं ब्राउन कलर कर रही हूँ, तो मेरे पास ब्राउन कलर नहीं है तो मैंने ब्लू और ऑरेंज मिलाकर ब्राउन कलर बनाया है। लाइट ब्राउन कलर नहीं है, ये डार्क ब्राउन कलर है। तो इस तरह से मैंने एक येलो और एक ब्राउन कलर का बर्ड बनाया है। और अब ब्राउन के ऊपर मैं वाइट कलर से इसका जो शेप है, पंख का और भी जो शेप है जिससे वो बर्ड के लुक में आ जाए, तो मैं वो दे रही हूँ। तो इस तरह से मैंने गले पे एक धारी दे दी है और देखिए यहाँ पंख की तरह मैंने उसे वाइट से कर दिया है ताकि ये बर्ड का लुक पूरे अच्छे से आ जाए। और यहाँ जो इसका चोंच है उस पर मैं ब्लैक कलर कर रही हूँ, जिससे ये देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा था सामने से। और यहाँ आइज़ भी मैंने बना दिया है, पहले वाइट दिया और उसके बीच में ब्लैक दे दिया है। और उसके बाद अब इसमें आते हैं तो ये देखिए यहाँ पर एक मैंने और चूड़ियाँ ली है, उस पर मैंने वो जिससे मैं उसमें हैंग करूँगी अपनी बालकोनी पर या कहीं भी।
उसके बाद जो हैंग करने के लिए बैंगल है उस पर भी मैंने ये जूट की रस्सियाँ को अच्छे से लगा दिया है। और अब birdhouse को मैं कैसे हैंग करूँगी तो ये देखिए, एक यहाँ पर मैंने तीन रस्सी ली है और बीच से गांठ लगा दिया है। और यहाँ पर इसके बीच में जो birdhouse है उसके बीच में ये ग्लू लगाया और इस पर रख दिया और अच्छे से उसे चिपका दिया। आप देख सकते हैं, आप समझ गए होंगे कि मैंने किस तरह से लगाया है। और अब ये साइड साइड में भी अच्छे से सपोर्ट करें नेस्ट को, इसलिए मैंने यहाँ भी थोड़ा सा ग्लू लगा दिया है और अच्छे से इसे स्टिक कर दूंगी, यहाँ भी लगा दूंगी और तीनों साइड लगा के अच्छे से स्टिक कर दूंगी। और ये देखिए, ये birdhouse एक बन गया है और ठीक उसी तरह से मैं दूसरा भी कर लूँगी। तो ये देखिए, आप इसमें भी अच्छे से समझ लीजिए कि किस तरह से मैंने किया है। मैंने तीन रस्सियाँ ली हैं छोटी-छोटी, जिस साइज़ की आपको लेनी है, और उसे बीच में चिपका दिया है। और इस तरह से ये देखिए दो बन गया है। आप जिस तरह से भी इसे हैंग करना चाहे कर सकते हैं। तो यहाँ मैं एक छोटा और एक बड़ा रखूँगी, तो मैं थोड़ा सा रस्सी काट ले रही हूँ और एक को छोटा और एक को थोड़ा बड़ा रखूँगी ताकि दिखने में अच्छा लगे। आप दोनों को एक साइज़ भी रख सकती हैं। और अब इस तरह से हैंग करने वाले बैंगल में इसे मैं चिपकाऊंगी। आप चाहें तो बांध भी सकते हैं, लेकिन बांधने से वो लुक नहीं आता जो मुझे चाहिए। तो इस तरह से मैं इसे चिपका ली हूँ अच्छे से ग्लू से। और अब ये देखिए, ये मैंने एक छोटा और एक बड़ा इस तरह से birdhouse को चिपका लिया है। और ये वाला जो एक बर्ड है, मैंने वो पूरा बनाते हुए आप लोगों को नहीं दिखा, दिखाया और वो क्लिप जो है वो मिस हो गया है। तो मैंने उसे येलो के बाद थोड़ा ऑरेंज और ब्लैक से उसका बीक बनाया है। और इस तरह से आप देख सकते हैं ये येलो वाला बर्ड भी कितना खूबसूरत लग रहा है। और अब इसमें ग्लू की मदद से मैं बर्ड को भी इसमें अच्छे से चिपका ले रही हूँ। और मैंने इसके अंदर थोड़ा सा वो जो कुछ भी जो रस्सी होता है उसका थोड़ा निकाल के उसमें रख दिया ताकि वो birdhouse का जो लुक आता है नेस्ट वाला वो आ जाए। और इसमें थोड़ा सा मैंने जो झाड़ू होता है जो घर में लगाते हैं, जिससे झाड़ू, फूल झाड़ू जिसको बोलते हैं, वो झाड़ू का जो पीछे का हिस्सा होता है थोड़ा जिससे हम लोग झाड़ू लगाते हैं, वो वाले को मैंने काट काट के उसमें डाल दिया है ताकि वो रियल नेस्ट का जो लुक होता है वो आए। उसके बाद यहाँ मैंने जो चिड़िया का अंडा है उसके लिए जो नेप्थलीन की गोली होती है उसे रखा है। आप नेप्थलीन की गोली से बच्चे को दूर रखें, चाहे बच्चे छुए नहीं, क्योंकि ये थोड़ा जहरीला भी होता है। तो इस तरह से मैंने इसे डेकोरेट कर दिया है। और ये रियल में पूरे birdhouse का जो बहुत अच्छा लुक आ रहा था वो आ रहा था, ऐसा लग रहा है कि जैसे रियल बर्ड ही इसमें रखा हुआ है। और ये देखिए, यहाँ मैंने अपने बालकनी में इसे हैंग कर दिया है और शाम का समय है इसीलिए अच्छे से आप लोगों को नहीं दिख रहा है, नहीं तो ये बहुत ही सुंदर दिख, दिख रहा है। आप लोग भी इसे ज़रूर बनाएं। और यहाँ देखिए, यहाँ मैंने इसे अपने रूम में लगाकर आप लोगों को दिखाया है।
आप रूम में भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप भी ये birdhouse बनाएं, ये बहुत ही कम खर्चे में बहुत अच्छे से और बहुत सुंदर लुक देती है। तो अगर ये video आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल बटन नज़र आएगा, उसे हिट ज़रूर करें ताकि मेरे फ्यूचर video के नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिलते रहेंगे और ऐसे ही DIY craft और किचन रिलेटेड वीडियोस आप देखते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।